या आपने कभी butterfly milk को देखा है? या इसके बारे में सुना है? जी हाँ butterfly milk दरअसल जापान में एक ऐसा आदमी है जोकि तितली से भी उसका दूद निकाल लेता है सबसे पहले ये ककून से छोटे butterfly के निकलने का इंतजार करता है फिर कुछ दिनों बाद जब ककून से तितली बाहर निकलने लगती है तो ये तितली को पकड़ कर उसकी lower body को दबा देता है जिसे उसका milk निकल जाता है और आपको बता दूं कि इस butterfly milk को पानी के साथ mix किया जाता है क्योंकि ये दूद काफी गाड़ा होता है और एक butterfly एक लिटर से भी ज्यादा milk produce करती है अगर इसे पानी में मिलाया जाये तो जिसे एक container में store कर लिया जाता है क्योंकि ये दुनिया के सबसे महगे liquid में से एक है और इसकी कीमत लाखों में होती है ऐसा कहा जाता है कि ये male body में infertility को दूर करता है वैसे आप मैंसे किस-किस को butterfly पसंद है कमेंट करके बताओ कुछ ऐसे जानवर जो पंची तो नहीं है लेकिन फिर भी उड़ सकते है साउथी स्टेशिया में पाये जाने वाला ये जीव ना तो पक्षियों से कोई रिष्टा रखता है और नहीं इसका नाता flying lemur से होता है हाना कि ये lemur जैसा दिखता जरूर है पर इनका थोड़ा बहुत relation चमगादलों से होता है लेकिन पक्षी ना होने के बावजूदी अपने पैरों से जुड़े वैब लाइट पंको की मदद से काफी दूर तक उड़ सकते है जंगलों में पाये जाने वाला ये मेंधा अपने शिकार पर जपटने के लिए 2-3 फिट नहीं बलके 50 फिट तक हवा में ग्लाइट करते हुए छलांग लगा सकता है दोस्तों ये है उलने वाला सांप असल में एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक जाने के लिए ये सांप छलांग लगाता है और जैसे ही ये नीचे आने वाला होता है तो ये अपनी बोड़ी को फ्लैट कर लेता है जिस वज़े से ये हवा में एक बार में 25 मीटर तक की दूरी तै कर सकता है ये कीले अपने शिकार के उपर ग्लू से हमला करता है जिसके बाद इसका शिकार वहीं चिपक जाता है और वो ज़रा भी नहीं हिल पाता जिसके बाद ही उसे आसानी से अपना भूजन बना लेता है इस कीले को Velvet Warm कहा जाता है जो कि सिर्फ Amazon Rainforest में ही पाया जाता है वालरा से एक ऐसा जीव है जो कि जमीन और पानी दोनों जगा सर्वाइव कर सकता है और इसकी चलने की रफतार काफी धीमी होती है लेकिन इसके बावजूद भी ये इनसानों से काफी तेज दौड सकता है देखो जब एक मकडी अपने पुराने कवच से बाहर निकलती है तो वो कुछ इस तरह लगती है दोस्तों इस डरावने पक्षी का नाम पोटो है जोकी अजीबो गरीब आवाजे भी निकालता है इसे आप उल्लू का छोटा भाई भी कह सकते हैं वैसे क्या आपने कभी इस बर्ड को देखा है कमेंट करके जरूर बताना एक सामय ऐसा आता है जब कुछ जानवर लगातार कई दिनों और महीनों तक सोते रहते हैं यहां तक है यह खाने और पीने के लिए भी नहीं उठते तो फिर ऐसे में यह जानवर जिन्दा कैसे रह पाते हैं देखो जब सर्दी का मौसम आता है तब भालू लगातार तीन महीनों तक सोता ही रहता है जहां नॉर्मली भालू का दिल एक मिनिट में पचास बार धड़कता है वहीं आप सोते वक्त उसका दिल एक मिनिट में आट बार ही धड़केगा और टर्टल्स की भी कई परजातियां ऐसी होती है जो कि देड़सों से 200 दिनों तक बस सोते ही रहते हैं और ऐसे में वो अपने मूँ से सांस भी नहीं लेते बलके ये मिट्टी के नीचे अपनी स्किन के जरीय सांस लेते हैं और सोते वक्त इनकी भी दिल की धड़कन 10 मिनिट में केवल एक बार ही धड़कती है दरसल इस प्रोसेस को हाइबरनेशन कहा जाता है जिसमें कई सारे जानवर एक लंबे समय के लिए सो जाते हैं ऐसे में ना तो उनको भूक लगती है और ना ही प्यास लगती है ये उमर के साथ कभी बूढे नहीं होते बलके उमर के साथ इनकी ताकत और भी ज्यादा बढ़ती जाती है दरसल लॉबस्टर के शरीर में एक तरह का एंजाइम पाया जाता है जो लॉबस्टर के डियेने को बचा कर रखता है जिस वज़ेसे ये बुढ़ापे के कारण कभी नहीं मरते हाला कि उनकी मौत का कारण इनसान या बीमारी हो सकती है दोस्तों एफरीका में पाई जाने वाली ये मशली 5 साल तक बिना खाय पिये जिन्दा रह सकती है ये मशली तालाप के सूख जाने के बाद अपने आपको बड़ी ही आसानी से जमीन में गार लेती है और बारिश आने के बाद वापस मिट्टी से बहार निकल जाती है और बहुत लंबे समे तक ये ऐसा कर सकती है जिस कारण ये बहुत लंबी जिंदगी जीती है और तो और पानी सूख जाने के बाद ये जमीन पर भी चल सकती है दोस्तों जैली फिश को कभी ना मरने वाला जीव कहा जाता है जो की कभी भी नहीं मरती और जब ये बूडी होने लगती है तो अपने लाइफ साइकल को उल्टा कर देती है जिससे ये वापस अपने चाइल्ड हुड में आ जाती है दोस्तों ये है कुछ ऐसे पेड जिनकी तरफ साँप खेजे चले आते हैं भूल कर भी आप इने अपने घर के आसपास मत लगाना नमबर वन जैस्मिन याने चमेली का पेड़ चमेली का पेड़ बेशक खुशबुदार होता है लेकिन खुशबुदार होने के साथ-साथ ये काफी ज्यादा घणा होता है जिसके अंदर साँप अपने आपको बड़ी ही आसानी से छिपा सकता है दोस्तों संत्रिया नीवू के पेड़ के पास चुहे और छोटे पक्षियों का बसेरा होता है इसलिए उनका शिकार करने के लिए साँप इनके आसपास मंडराते रहते हैं वैसे तो इन पेड़ों को हर कोई नहीं लगा सकता लेकिन चंदन के पेड़ खुशबूदार होने के साथ साथ काफी ठंडग भी देते हैं इसलिए साँपों को इन पेड़ों से लिपटने में काफी मज़ा आता है और साँप हमेशा चंदन के पेड़ से लिपटे रहते हैं वैसे आपने अपने घर में कौन सा पेड़ लगाया है कमेंट करके जरूर बताना